Hello everyone, welcome to YES Academy. I hope आप लोग सब अच्छे होंगे। आप लोग की जो मध्य प्रदेश जीके की क्लासेस चल रही हैं उसमें आज पढ़ने वाले हैं मध्यकालीन इतिहास के बारे में। यानी मध्यकालीन इतिहास के बारे में जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं इस वीडियो में कवर किए जाएंगे। ऑलरेडी आप लोग की प्राचीन इतिहास की वीडियो चैनल पे अपलोड हो चुकी है। यदि आप लोग उसको नहीं देखें तो एक बार आप लोग उसको सबसे पहले उसको आप लोग जाके देख लीजिएगा। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन कवर किए गए हैं, ठीक है, उससे भी क्वेश्चन ऑलरेडी पूछे जाते हैं। चलिए आज का पहला क्वेश्चन देखते हैं। किसी भी क्वेश्चन का आंसर बनता है तो कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर कीजिएगा। कुछ सवाल जवाब हो, कुछ सजेशन हो तो भी आप लोग कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा। पहला क्वेश्चन आप लोग के सामने है, खजुराहो निम्न में से किस वंश की राजधानी थी? चंदेल, परमार, कलचुरी या बुंदेल? आप लोग को बताना है। आप लोग को पाँच से दस सेकंड का टाइम दिया जाएगा, इससे अंदर में आप लोग बता सकते हैं। खजुराहो निम्न में से किस वंश की राजधानी थी? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत बार पूछा जा चुका है। ध्यान दीजिएगा, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, चंदेल वंश की राजधानी थी। किसकी थी? चंदेल वंश की राजधानी थी, ठीक है। अगला सवाल है, खजुराहो के प्रसिद्ध मंदिर का निर्माण किस वंश के शासकों ने करवाया था? ये क्वेश्चन एमपीपीएससी 2008 में पूछा जा चुका है। खजुराहो मंदिर का निर्माण किस शासक के द्वारा यानी किस वंश के शासक के द्वारा करवाया गया था? ध्यान दीजिएगा, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, चंदेल वंश के शासक के द्वारा ही खजुराहो के मंदिर का निर्माण करवाया गया था। अगला सवाल है, गोंड वंश राजवंश का सबसे प्रसिद्ध शासक कौन था? गोंड राजवंश का सबसे प्रसिद्ध शासक कौन था? ये भी क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है, व्यापम के बहुत सारे एग्जाम में पूछा जा चुका है। ध्यान दीजिएगा, इसका भी राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, संग्राम शाह जो था ये गोंड वंश का सबसे प्रसिद्ध शासक था। ऑप्शन ए आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है, कौन सा राजवंश मध्य प्रदेश से संबंधित है? कलचुरी, प्रतिहार, चालुक्य या कार्तिकेय? यदि आप लोग अच्छे से पढ़ेंगे तो इसका आंसर भी आसानी से दे देंगे। ध्यान दीजिएगा, कौन सा राजवंश है जो मध्य प्रदेश से संबंधित है? आप लोग ध्यान रखना, एक कलचुरी वंश है जो मध्य प्रदेश से संबंधित है। ऑप्शन ए आप लोग का सही आंसर हो जाएगा, यानी सही जवाब हो जाएगा। यदि आप लोग चैनल पर अभी जुड़े हैं, चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को आप लोग जिस भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से जुड़े हैं एक बार आप लोग जरूर शेयर कर दीजिएगा। अगला सवाल है, ग्वालियर के प्रसिद्ध सास बहू मंदिर का निर्माण करवाया गया था, किसके द्वारा करवाया गया था? एक क्वेश्चन तो सभी लोगों से बन गया होगा। इसका राइट आंसर होगा राजा मान सिंह तोमर के द्वारा करवाया गया। किसके द्वारा? राजा मान सिंह तोमर के द्वारा ग्वालियर में जो सास बहू मंदिर है उसका निर्माण करवाया गया था। बहुत बार ऐसे भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि सास बहू मंदिर जो है कहाँ पर स्थित है, तो आप लोग यहाँ ग्वालियर में स्थित है, ठीक है। और एक बात और आप लोग बताना भूल गए, इसका पीडीएफ लेना चाहते हैं तो आप लोग टेलीग्राम पर दे दिया जाएगा। जैसे ही वीडियो अपलोड होती है, आप लोग लाइव क्लासेस होती हैं तो उसके एक घंटे बाद आप लोग को वीडियो पीडीएफ मिल जाएगी टेलीग्राम पर। अगला सवाल है, परमार कहाँ का शासक राजवंश था? परमार कहाँ के राजवंश था? ये था मध्य प्रदेश का। कहाँ था? मध्य प्रदेश। ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है, मंगल ग्रह जन्म से संबंधित स्थल जहां मंगलनाथ का मंदिर बना हुआ है कहां पर है? मंगलनाथ का मंदिर जो बना हुआ है संदीपनी आश्रम के पास उज्जैन में बना हुआ है। कहाँ पे? संदीपनी आश्रम के पास उज्जैन में बना हुआ है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए। ठीक है, अगला सवाल है जो बहुत ही महत्वपूर्ण है, निम्नलिखित में से कौन सी राजा भोज की कृति नहीं है? इनमें से बताना नहीं है, नहीं है, बहुत लोग ध्यान नहीं देते हैं, क्वेश्चन को पढ़ते नहीं है, डायरेक्ट आंसर लगा के आ जाते हैं। ध्यान दीजिएगा, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, चरक संहिता जो है राजा भोज की कृति नहीं है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी। सरस्वती कंठाभरण, समारांगण सूत्राधार, विद्या विनोद जो है ये राजा भोज की कृति है। अगला सवाल है, नरवर किला किसकी प्राण कथाओं के कारण चर्चा में रहा है? किसकी प्राण कथाओं के कारण चर्चा में रहा है? इसका राइट आंसर होगा नल दमयंती। किसके? नल दमयंती के कारण यह चर्चा में रहा है। ऑप्शन सी आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला सवाल लेते हैं, परमार वंश ने मालवा का साम्राज्य स्थापित किया। परमार वंश ने मालवा का साम्राज्य स्थापित किया। <clears throat> सॉरी, इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी। ठीक है, आप लोग ध्यान दीजिएगा। अगला सवाल है, 1732 ईस्वी में मालवा में देवास छोटी पांति में किस वंश की स्थापना हुई थी? आई होप सभी लोग को पता होगा। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, जीवाजी वंश की। ठीक है, ऑप्शन बी आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है, तो चंदेली का, नि, का निर्माण किसने करवाया था? जो चंदेली का किला है बहुत ही फेमस है, इससे भी क्वेश्चन बहुत बार पूछे जाते हैं, बहुत टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। चंदेली किला का निर्माण किसने करवाया था, कहाँ पर स्थित है, इस किले में कौन कौन से अंदर किले स्थित हैं, बहुत सारे दरवाजा स्थित है, ऐसे क्वेश्चन इसमें पूछे जाते हैं। ध्यान दीजिएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, राजा सूरसेन के द्वारा। किसके द्वारा? राजा सूरसेन के द्वारा जो है चंदेरी किले का निर्माण करवाया गया था। अगला सवाल है जो बहुत ही महत्वपूर्ण है, मोहम्मद गौरी ने कब ग्वालियर पर आक्रमण कर उसे दिल्ली सल्तनत का हिस्सा बना लिया था? ग्यारह सौ चौरानवे में। कब बना लिया? ग्यारह सौ चौरानवे। ऑप्शन बी आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा, आप लोग को ध्यान रखना है। अगला सवाल है जो बहुत ही महत्वपूर्ण है, शेरशाह मालवा पर अधिकार कर किसे वहां का सूबेदार नियुक्त किया था? बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, इसका राइट आंसर होगा सुजात खां को। किसको? सुजात खां को नियुक्त किया गया था, आप लोग को याद रखना है। तो ध्यान दीजिएगा, इसका राइट आंसर होगा सुजात खां, ऑप्शन सी। ठीक है, अगला सवाल है, विख्यात गुजरी महल कहां पर स्थित है? एक क्वेश्चन तो सभी लोगों से बनना चाहिए यदि आप लोग एमपी जी के अच्छे से पढ़े होंगे तो। चलिए इसमें 10 सेकंड का आप लोग को टाइम देते हैं आंसर बताने के लिए। कटनी में, ग्वालियर में, नरसिंहपुर में या छिंदवाड़ा में? फटाफट आप लोग को आंसर इसका देना है। विख्यात गुजरी महल कहां पर स्थित है? इसका सही जवाब ध्यान दीजिएगा, इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी ग्वालियर में। ठीक है, ऑप्शन बी आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है, चंद्रशेखर आजाद की जन्मस्थली भावरा किस राज्य में स्थित है?
यह है मध्य प्रदेश में। कहाँ पे? मध्य प्रदेश, ऑप्शन ए। अगला सवाल, कौन सा किला जौहर कुंड, हवा महल, नौखंडा महल तथा खूनी दरवाजा के लिए प्रसिद्ध है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत लोग इसका आंसर गलत करते हैं। चलिए बताता हूं क्यों गलत करते हैं, लेकिन सबसे पहले आप लोग बताइए कौन सा किला जौहर कुंड, हवा महल, नौखंडा महल तथा खूनी दरवाजा के लिए प्रसिद्ध है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, चंदेरी का किला। ठीक है, ऑप्शन सी आप लोग का राइट आंसर होगा। इसका आंसर गलत क्यों लगाते हैं? ये धार का किला, बहुत लोग धार का किला लगा के आते हैं, जो बिल्कुल गलत है, आप लोग को ध्यान रखना है। ऑप्शन सी इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला सवाल है, अंतिम तोमर राज्य विक्रमादित्य को हराकर किसने ग्वालियर पर अधिकार कर लिया था? ये इब्राहिम लोदी जो है अधिकार कर लिया था। ऑप्शन सी आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, आप लोग इस बात का जरूर ध्यान रखें। चलिए अगला सवाल है, बुल-, बुंदेली वंश के किस शासक ने जहांगीर कहने पर अब्दुल फजल की हत्या की थी? वीर सिंह बुंदेला। ठीक है, वीर सिंह बुंदेला, ऑप्शन बी आप लोग का राइट आंसर होगा। मैं एक बार और आप लोग को याद दिला दूं कि पिछली वीडियो आप लोग देख तो लेते हैं, लेकिन आप लोग वीडियो को लाइक और शेयर नहीं करते। यार इतना मेहनत पूरी टीम करती है, तो आप लोग लाइक करने में क्या आता है, वीडियो को शेयर करने में क्या आता है। एक बार फटाफट वीडियो को लाइक और शेयर तो जरूर कर दीजिए। चलिए फटाफट शेयर कर दीजिए, वीडियो को आगे बढ़ाते हैं हम लोग। फटाफट शेयर कर दीजिए, एक बार जरूर आप लोग कर लीजिए, इतना तो आप लोग बात मानना ही चाहिए। चलिए आई होप आप लोग सब लोग शेयर कर दिए होंगे, लाइक भी कर दिए होंगे। चलिए इसका नेक्स्ट क्वेश्चन है, बुंदेला राजवंश के किस शासक ने गढ़ा के समीप गंगा सागर जलाशय का निर्माण करवाया था? राइट आंसर होगा हृदय शाह। ठीक है, ऑप्शन सी आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, गंगा सागर जलाशय का निर्माण हृदय शाह के द्वारा करवाया गया था। अगला सवाल है, महेश्वर महेशमती निम्नलिखित में से किस नदी के तट पर स्थित है? महेश्वर महेशमती, ध्यान दीजिएगा, महेश्वर का नाम पहले पुराने में महेशमती आप लोग को बहुत सारे देखने को मिलेगा। ये नर्मदा नदी के तट पर स्थित है। ऑप्शन बी आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है, बघेल राजवंश किस वीर ने चौसा के युद्ध में हुमायूं को सहायता की थी? वीर मान सिंह ने जो है यह सहायता की थी। ठीक है, बघेल वंश की। अगला सवाल है, तिगवा कहाँ पर स्थित है? चलिए बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, बताइए तिगवा जो है कहाँ पर स्थित है? जबलपुर, भोपाल, मुरैना, ग्वालियर। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, आई होप सभी लोगों से बनना भी चाहिए। ध्यान दीजिएगा, इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए जबलपुर में स्थित है। ठीक है, ऑप्शन ए आप लोग का राइट आंसर। एक क्वेश्चन याद आ रहा है आप लोगों को, यदि आप लोग हिंट पकड़ लेंगे तो आसानी से ये क्वेश्चन बन जाएगा, नहीं पकड़ पाएंगे तो आप लोग नहीं बनेगा। चलिए आप लोग से क्वेश्चन पूछते हैं, मध्य प्रदेश का जो हाईकोर्ट है इन चारों जगहों में से कहां पर स्थित है? कमेंट बॉक्स में बताइए। मध्य प्रदेश का हाईकोर्ट कहां पर स्थित है कमेंट बॉक्स में आप लोग को बताना है। देखते हैं कितने लोग बता पाते हैं।
ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन ले लेते हैं। ग्वालियर के शासक महोदजी सिंधिया का देहांत कब हुआ था? ये हुआ था उन्नीस सौ चौरानवे में। कब हुआ था? उन्नीस सौ चौरानवे, सॉरी सत्रह सौ चौरानवे में। ऑप्शन ए आप लोग का राइट आंसर होगा। ठीक है, ऑप्शन ए आप लोग का सही आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है, महारानी कमला देवी किस राजवंश की शासिका थी? महारानी कमला देवी जो है ये गौड़ वंश की शासिका थी। किसकी? गौड़ वंश की शासिका थी, आप लोग को याद रखना है। अगला सवाल लेते हैं, चंदेरी के शासक मेदिनी राय पर निम्नलिखित किस मुगल बादशाह ने आक्रमण किया था? ये किया था बाबर ने। किसने किया था? बाबर ने किया था, आप लोग को ध्यान रखना है। अगला सवाल लेते हैं, मंडला के किले में राजेश, राजा राजेश्वरी की स्थापना कराई थी। किसने? राजा नरेंद्र शाह ने। किसने कराई थी? राजा नरेंद्र शाह। ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा। अगला सवाल लेते हैं, रायसेन के किले का निर्माण किसने करवाया था? फटाफट, रायसेन के किले का निर्माण जो है राजा राज वसंती के द्वारा करवाया गया था। ऑप्शन सी आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा। ये भी question very very important question है और व्यापम के बहुत बार एग्जाम में देखने को मिल चुका है। अगला सवाल है, से, शेषशाही तालाब कहाँ पर स्थित है? यह है बांधवगढ़ उद्यान उमरिया में। कहाँ पे? बांधवगढ़ उद्यान उमरिया में शेषशाही तालाब स्थित है। ऑप्शन ए आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा। कौन सा? शेषशाही तालाब कहाँ पर स्थित है? बांधवगढ़ उमरिया में। आप लोग भोपाल लगा के नहीं आ जाना कि भोपाल में बहुत सारे तालाब हैं, भोपाल लगा के आ जाए। जो तुक्का मारेंगे तो पक्का भोपाल लगा के आएंगे, एक बात तो कंफर्म है। अगला सवाल, निम्नलिखित में से कौन सा किला पत्थरों पर नक्काशाही के लिए प्रसिद्ध है? ये अजयगढ़ का किला जो पन्ना में स्थित है, जो अजय पाल के द्वारा बनवाया गया था, वो नक्काशाही के लिए प्रसिद्ध है। ऑप्शन ए आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, आप लोग ध्यान दीजिएगा। अगला सवाल है, किस किले के प्रवेश द्वार पर लिखा है न्याय का मुकुट का हीरा? Very very important question. एक क्वेश्चन आप लोग बता दो, एमपी फॉरेस्ट का एग्जाम तो आप लोग 2017 में जो हुआ था उसमें एक क्वेश्चन पूछा गया था। ये दतिया के किले पर लिखा गया है कि न्याय के किले मुकुट का हीरा है। ऑप्शन डी आप लोग का सही आंसर हो जाएगा। अगला सवाल, अलाउद्दीन खिलजी ने किस किले को जीर्णोद्धार करवाया था? ये मंदसौर किले का जीर्णोद्धार करवाया गया था। ठीक है, बहुत बार पूछा जाता है अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा जीर्णोद्धार कौन से किले करवाया था? मंदसौर किले का। ऑप्शन बी आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है, बाबर ने अपने विजय अभियान के अंतर्गत मध्य प्रदेश के क्षेत्र पर अपना अधिकार नहीं किया था। भोपाल पर अधिकार नहीं किया था। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, आप लोग को याद रखना है। ऑप्शन डी सही जवाब हो जाएगा। अगला सवाल है, वास्तुकला संबंधी ग्रंथ समंगराड सूत्र के लेखक कौन है? यदि आप लोग ध्यान से देखेंगे पिछले पिछले क्वेश्चन तो ये क्वेश्चन आसानी से बन जाएगा। राइट आंसर होगा ऑप्शन डी। ये क्वेश्चन ऑलरेडी करवाए जा चुके हैं, लेकिन ऑप्शन में ऐसा क्वेश्चन नहीं था, लेकिन रिलेटेड क्वेश्चन था। अगला क्वेश्चन है, मृत्युंजय कर्ण की जन्मस्थली है।
मृत्युंजय जन्म कर्ण की जन्मस्थली कहाँ है? ये है ऑप्शन ए कुंतवार मुरैना आसन नदी पर। ऑप्शन ए आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा। आप लोगों को ध्यान दीजिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल है, ठीक है। ऑप्शन ए आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा। तो ये रहे आप लोग के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जो क्वेश्चन बन जाते हैं आप लोग को नेक्स्ट पार्ट में मिल जाएंगे, ठीक है। आप लोग यह वीडियो कैसे लिए कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर कीजिएगा, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।